हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों, क्लास इलेवेंथ फिजिक्स में जो चैप्टर सिक्स ए चल रहा है दोस्तों, उसमें आज का टॉपिक है गुरुत्वीय विभव। गुरुत्वीय विभव किसे कहते हैं, इसका दोस्तों व्यंजक है ना। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए दोस्तों। क्वेश्चन कैसे आता है, गुरुत्वीय विभव किसे कहते हैं, गुरुत्वीय विभव के लिए किसी बिंदु पर गुरुत्वीय विभव की गणना ज्ञात कीजिए, या दोस्तों किसी बिंदु पर गुरुत्वीय विभव की व्यंजक ज्ञात कीजिए। नॉर्मल ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, है ना। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। लेकिन ये वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो लाइक जरूर करना और दोस्तों के साथ शेयर करना, ताकि दोस्तों अधिक से अधिक लोगों का हेल्प हो सके। और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो सबसे पहले परिभाषा समझते हैं दोस्तों कि एकांक द्रव्यमान के पिंड को, एकांक द्रव्यमान के पिंड को अनंत से गुरुत्वीय क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो कार्य करना पड़ता है उसे उस बिंदु पर गुरुत्वीय विभव कहते हैं। वैसे दोस्तों विभव है क्या? विभव होता है आवेश के लिए। एकांक आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य विभव कहलाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर गुरुत्वीय विभव है तो गुरुत्व के क्षेत्र में लाएँगे, है ना। और कोई भी आपके पास एकांक द्रव्यमान है, मतलब इकाई द्रव्यमान है, तो कोई इकाई इकाई द्रव्यमान का कोई पिंड है दोस्तों, उसको हम कहाँ से ला रहे हैं दोस्तों? अनंत से। कहाँ तक ला रहे हैं? गुरुत्वीय क्षेत्र तक ला रहे हैं। क्योंकि दोस्तों गुरुत्वीय विभव की गणना कर रहे हैं तो गुरुत्वीय क्षेत्र तो रहेगा ही। जब विद्युत विभव की गणना करते हैं तो विद्युत क्षेत्र रहता है। यहाँ पर दोस्तों गुरुत्वीय क्षेत्र है तो गुरुत्वीय क्षेत्र के आधार पर हम, है ना, किसी वस्तु को ला रहे हैं, एकांक द्रव्यमान के पिंड को ला रहे हैं। तो दोस्तों उस पिंड को लाने में जितना कार्य करना पड़ रहा है उसे दोस्तों कहते हैं गुरुत्वीय विभव। क्या बोलते हैं दोस्तों? गुरुत्वीय विभव। अब याद रखिएगा दोस्तों, हम विपरीत ला रहे हैं, अनंत से गुरुत्वीय क्षेत्र के किसी बिंदु तक ला रहे हैं, तो दोस्तों ये जो कार्य होता है हमेशा ऋणात्मक होता है। मतलब गुरुत्वीय विभव, सॉरी हाँ दोस्तों, गुरुत्वीय विभव हमेशा ऋणात्मक होता है, याद रखिएगा, गुरुत्वीय विभव हमेशा ऋणात्मक होता है। ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चन आता है दोस्तों, गुरुत्वीय विभव बिंदी बिंदी होता है तो ऋणात्मक होता है। क्लियर दोस्तों, ये चीज आपको याद होना चाहिए कि गुरुत्वीय विभव जो होता है हमेशा ऋणात्मक होता है। इतना क्लियर है ना, गुरुत्वीय विभव ऋणात्मक होता है। दोस्तों इसके फार्मूले के रूप में हम लिख सकते हैं डब्ल्यू, है ना, गुरुत्वीय विभव बराबर दोस्तों एकांक द्रव्यमान को लाने में किया गया कार्य दोस्तों ऋणात्मक होता है, ये हमेशा याद रखिएगा, ठीक है ना। अब इसका मात्रक बताएँ दोस्तों, तो मात्रक बहुत ही आसान है यार। मात्रक एसआई पद्धति में आप तो आसानी से बता सकते हैं। कार्य का मात्रक दोस्तों जूल और दोस्तों द्रव्यमान का मात्रक है किलोग्राम, तो जूल प्रति किलोग्राम इसका मात्रक हो गया। और यदि इसकी विमीय सूत्र दोस्तों यदि बात करूँ विमीय सूत्र दोस्तों तो आप आसानी से बता सकते हैं विमीय सूत्र कैसे। तो कार का विमीय सूत्र दोस्तों आपको पता ही होगा, M L square T power minus two होता है, है ना। और दोस्तों द्रव्यमान है एम, एम से एम कट गया तो दोस्तों M zero L square T power minus two, ये आ गया दोस्तों आपका विमीय सूत्र। कभी कभी ऑब्जेक्टिव टाइप में सीधा क्वेश्चन पूछ देता है दोस्तों, गुरुत्वीय विभव का विमीय सूत्र क्या होता है, तो M zero L square T power minus two. याद रखिएगा दोस्तों गुरुत्वीय विभव एक अदिश राशि है। कौन सी राशि दोस्तों? तो अदिश राशि है, इसे दिशा की आवश्यकता नहीं होती जबकि इसमें परिमाण होता है। क्लियर रखना ना दोस्तों। दोस्तों इतना याद रहेगा ना कि ये कौन सी राशि है, तो अदिश राशि है। इसको क्लियर कर लिया करिए। ऑब्जेक्टिव ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, फिर कहते हैं सर मतलब कुछ समझ में नहीं आया कि ऑब्जेक्टिव कहाँ से आ रहा है, ऑब्जेक्टिव कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे दीजिए। तो मैं आशा करता हूं दोस्तों इस प्रकार से आप लोगों को कोई क्वेश्चन मन में नहीं आने चाहिए, क्योंकि मैं जितना भी टॉपिक कवर कराता हूं प्रत्येक की परिभाषा और उससे जिससे भी जितने भी तथ्य होते हैं सब कुछ कंप्लीट कराते जाता हूं ताकि आपका ऑब्जेक्टिव भी क्लियर होता जाए। अभी यहाँ की क्वेश्चन नहीं करा रहा हूं दोस्तों, लेकिन लास्ट में वो भी आपको कराऊंगा। तो चलिए अब अपन चर्चा करने वाले हैं किसी बिंदु पर गुरुत्वीय विभव के लिए व्यंजक। किसी बिंदु पर दोस्तों गुरुत्वीय विभव की व्यंजक की गणना करनी है तो अंत तक देखते रहिए, आपको विधिवत जानकारी मिलेगा यार, चिंता करने की जरूरत नहीं है। और अच्छा लगेगा तो प्लीज लाइक जरूर करना और दोस्तों के साथ शेयर करना ताकि भी दोस्तों अधिक से अधिक लोगों को हेल्प मिल सके, ठीक है। तो चलिए देखते हैं पहले क्या है दोस्तों कि आपके पास कोई पिंड है, माना बिंदु ओ पर एक एम द्रव्यमान का एक पिंड स्थित है। दोस्तों बनाते हैं एक ओ द्रव केंद्र का एक आपके पास एक पिंड है दोस्तों, आपके पास पिंड है जिसका द्रव्यमान कैपिटल एम है। इससे आर दूरी पर एक बिंदु पी है, एक बिंदु दोस्तों पी है, जहां तक की दूरी क्या कहलाती है दोस्तों आर है। कितनी दूरी है आर, आर दूरी पर एक बिंदु पी है जिस पर हमें गुरुत्वीय विभव की गणना करनी है। इतना क्लियर दोस्तों, बिंदु पी है, ठीक है ना, बिंदु पी है। अब दोस्तों इसके आगे अनंत क्षेत्र होगा, तब तो दोस्तों अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य होगा। मान के चलते यहाँ पर दो अल्प बिंदु हैं और जिनके बीच की दूरी दोस्तों अल्प है डी एक्स है, तो हम एक नॉर्मल दूरी तक के लाने में किया गया कार्य निकालेंगे और फिर दोस्तों समाकलन कर देंगे तो पूरे दूरी के लिए आ जाएगा जहां से जहां तक लाना है। याद रखिएगा दोस्तों, जब भी हमें छोटे से बड़े में विस्तार करना होता है तो वहां पर हम समाकलन करते हैं। ये चीजें याद रखिए कि जब भी हमको कोई भी छोटा चीज दिया हो और हमें उसका विस्तार करना है दोस्तों, तब हम वहाँ पर क्या करेंगे? समाकलन करेंगे। क्या करेंगे? समाकलन करेंगे। जैसे दोस्तों हम चाहते हैं कि पहले ए से बी तक लाने में किया गया कार्य निकाल लें अल्प दूरी के लिए, और फिर दोस्तों पूरे के लिए निकाल लें, तो पूरे के लिए कर, क्या कर देंगे दोस्तों? समाकलन कर देंगे। क्लियर है ना? चीजें क्लियर है कि किसी पिंड को, है ना, अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु, सॉरी चुंबकीय, सॉरी यहाँ दोस्तों गुरुत्वीय क्षेत्र है। अब बार बार ये शब्द क्यों याद आता है, इसके लिए मैं माफी चाहता हूँ। गुरुत्वीय क्षेत्र और ये जो चुंबकीय क्षेत्र है ट्वेल्थ क्लास में है, और इसी तरह से दोस्तों व्यंजक है, तो वहां पर भी यही जब बार बार शब्द आते हैं तो दिन भर में तो गूंजता रहता है यार, क्योंकि पूरा क्लासेस चलता रहता है, आपको पता होगा, और वीडियो भी बनाता हूँ तो बस वही चलता है, तो शब्द आ जाते हैं, ठीक है। तो इसके लिए सॉरी दोस्तों, ठीक है। कभी कभी शब्द आ जाते हैं यार, ट्वेल्थ क्लास भी पढ़ाता हूँ, नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ, तो चार क्लास में दोस्तों तरह तरह के शब्द आते रहते हैं माइंड में, फिर भी कन्वर्ट करना पड़ता है। तो और वीडियो भी बनाना है ना तो अलग अलग सब्जेक्ट का बनाना पड़ता है, तो वहां भी वर्ड पावर आते रहते हैं ना, फिर भी कन्वर्ट करना नहीं भैया अभी तो केमिस्ट्री चल रहा है यार, नहीं तो अभी तो फिजिक्स चल रहा है तो केमिस्ट्री की नहीं भाषा लेना है, यदि केमिस्ट्री चल रहा है तो फिजिक्स की भाषा नहीं आनी चाहिए, मैथ की तो भाषा आनी नहीं चाहिए। तो इन सारी चीजों को ध्यान रखना पड़ता है, थोड़ा सा फोकस करना पड़ता है ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो। लेकिन कभी कभी फिर से मुख से निकल जाता है दोस्तों, तो इसके लिए माफी चाहता हूँ, ठीक है। हंसी भी आती है अपने ऊपर कि क्या जिंदगी है यार, कैसे चल रहा है अपनी लाइफ, है ना। तो कोई बात नहीं दोस्तों, कोई बात नहीं, आप मैनेज कर सकते हैं इतना, ठीक है ना। चीजें समझें, बात को समझना है। मेरा मुद्दा है कि दोस्तों आप लोग समझें ये क्या क्या रहा है व्यंजक और आपके एग्जाम पेपर में कैसे आएगा, आपको कैसे सॉल्व करना है। चीजें तो आपके बुक्स में ढेर सारा मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, मैं सिर्फ समझाने की कोशिश करता हूं ताकि आपको विधिवत समझ में आ जाए। अब देखिए दोस्तों, गुरुत्वीय विभव निकालनी है तो परिभाषा ये कि अनंत से किसी बिंदु तक, गुरुत्वीय क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य। अब दोस्तों मान के चलते हैं ओ से दोस्तों, कहां से, ओ से एक्स दूरी पर एक बिंदु ए है, मतलब यहां से यहां तक की दूरी कितनी है, एक्स है, है ना। तो दोस्तों अनंत से एक्स तक ला सकते हैं हम, चीजें समझ रहे हैं ना, या अनंत से आर दूरी पी तक ला सकते हैं, या ए से बी तक ला रहे हैं। तो पहले करेंगे क्या, ए से बी तक लाने में किया गया कार्य, ठीक है ना। और इसके बाद दोस्तों करेंगे क्या, अनंत से लाने में किया गया कार्य। लेकिन दोस्तों अभी हम वस्तु को कहां मानेंगे, ए पर मानेंगे, चीजें समझे ना, क्योंकि ए से बी तक लाएंगे तो ओ से ए तक, ओ से ए तक के बीच लगने वाला बल, अब दो पिंडों के बीच लगने वाला बल क्या कहलाता है, गुरुत्वाकर्षण के नियम से लगाएंगे, ठीक है। तो पहले मान के चलते हैं कि माना दोस्तों आपके पास माना ओ से, बिंदु ओ से कितनी दूरी पर दोस्तों, एक्स दूरी पर, एक्स दूरी पर एक बिंदु क्या है, ए है। एक एक्स दूरी पर दोस्तों एक बिंदु ए पर एकांक द्रव्यमान का, एकांक द्रव्यमान का दोस्तों क्या रखा हुआ है, कोई वस्तु या कोई पिंड रखा हुआ है, एकांक द्रव्यमान का कोई पिंड है। तब दोस्तों दोनों के बीच लगने वाला बल, या ऐसा भी लिख सकते हैं कि एकांक द्रव्यमान वाले पिंड पर लगने वाला बल। लिखें तो आगे चलें, एकांक द्रव्यमान के पिंड पर लगने वाला बल। अब चीजें समझे दोस्तों, न्यूटन का सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम तो आपने पढ़ा ही है कि एफ बराबर होता है दोस्तों G capital M small M बटे दूरी कितने एक्स है, डिस्टेंस है ना, आर होता है तो आर लेते, अभी यहाँ पर एक्स ले रहे हैं क्योंकि एक्स दूरी पर। अब चूँकि द्रव्यमान एकांक है मतलब छोटे पिंड का, तो एफ बराबर कितना हो जाएगा कैपिटल जी एम बटे दोस्तों एक्स स्क्वायर। इसको दोस्तों अपन ने क्या दिया, समीकरण एक दे दिया, जरूरत पड़ने पर काम आ सकता है। चीजें क्लियर दोस्तों। अब आपको पता होगा दोस्तों कि कार्य बराबर क्या होता है, बल गुणे दूरी होती है कि नहीं, बल गुणे दूरी होती है कि नहीं दोस्तों, है ना, बल गुणे दूरी होती है। इतना याद रखिएगा कि कार्य बराबर होता है दोस्तों बल गुणे दूरी। तो अपन करेंगे क्या कि ए से बी तक लाने पर, कहां से दोस्तों, पिंड को, पिंड को अल्प दूरी, अल्प दूरी ए से बी तक लाने में किया गया कार्य, किया गया कार्य, कार्य का फार्मूला क्या होता है आप ही बताइए। अल्प दूरी के लिए अल्प कार्य होगा मतलब डी डब्ल्यू, बल होगा दोस्तों एफ, बल गुणे दूरी, और दूरी कितना कर रहे हैं दोस्तों डी एक्स, कितना कर रहे हैं डी एक्स। अब समीकरण एक से मान रख दें तो एफ की वैल्यू कितनी है दोस्तों, एफ की वैल्यू कितनी है जी एम एम बटे एक्स स्क्वायर और डी एक्स। ये हो गया दोस्तों आपका। ये किसी अल्प दूरी के लिए बात कर रहे हैं अपन, ए से बी तक लाने के लिए। अब दोस्तों हम कहां से लाना चाहते हैं, अनंत से आर दूरी तक लाना चाहते हैं। अनंत से आर दूरी तक लाने में किया गया कार्य। तो अब आगे लिखना है पिंड को कि दोस्त, किसको दोस्तों, पिंड को अनंत से आर दूरी तक लाने में किया गया कार्य। अब आपको मैंने कहा ना कि समाकलन कर देते हैं मेरे भाई, तो डी डब्ल्यू का समाकलन डब्ल्यू हो जाएगा और इधर समाकलन लगा दो कहां से दोस्तों, अनंत से, कितनी दूरी तक, आर दूरी तक, लिमिट लगा दिया हमने। और दोस्तों कितना हो जाएगा, जी एम बटे एक्स स्क्वायर और डी एक्स हो गया। इतना तो क्लियर दोस्तों। चलिए तो आगे देखते हैं अपन।
अब इसके आगे क्या होगा दोस्तों, देखते चलिए। तो दोस्तों जी एम जो होता है वो बाहर आ जाएगा, है ना? और दोस्तों अपर लिमिट लोअर लिमिट, ठीक है, आर दोस्तों, ठीक है, और यहाँ पर एक बट्टे एक्स स्क्वायर डी एक्स है। पूरा कर रहा हूं दोस्तों, दूसरा पेज लेना पड़ता है, ठीक है ना, थोड़ा सा समझिएगा। आपके पास यहाँ पे आर है, जी एम रहने दें दोस्तों। दोस्तों ये जो आपके पास एक्स है ना, ऊपर जाएगा दोस्तों तो माइनस टू हो जाएगा, डी एक्स हो गया। एक्स के पावर एन का समाकलन कितना होता है दोस्तों, समझिएगा, तो जी एम एम कितना हो जाएगा, अनंत से आर दूरी तक ले रहे हैं। और दोस्तों आपके पास यहाँ पर x power minus two d x है, एक बार और लिख दिया मैंने, एक्स के पावर एन का समाकलन होता है एक्स के power n plus one upon n plus one. ये फार्मूला लगाना था दोस्तों, मैंने नहीं लगाया, कोई बात नहीं, लगा देता हूं। लगाइए दोस्तों, तो एक्स के power two minus two plus one minus two plus one, ठीक है ना, और अपर लिमिट से लोअर लिमिट अनंत से आर. अब होगा क्या दोस्तों, ये जी एम हो जाएगा और एक्स के पावर माइनस वन नीचे माइनस वन अनंत से आर दूरी। अब कितना होगा दोस्तों, तो ये माइनस सामने आ जाएगा और ये इनवर्स में नीचे चला जाएगा। अपर लिमिट रखिए और लोअर लिमिट रखिए दोस्तों। देखिए पहले अपर लिमिट रखेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस जी एम, ये तो दोस्तों कुछ भी नहीं है। पहले अपर लिमिट रखेंगे तो one upon R minus one upon infinite. अब आप ही बताइए दोस्तों कितना होगा इनफाइनाइट का मान, तो इनफाइनाइट का मान होता है जीरो, वन अपान इनफाइनाइट मतलब जीरो होगा। मतलब दोस्तों आपके पास किया गया कार्य दोस्तों कितना है, माइनस जी एम बटे आर, और किया गया कार्य दोस्तों विभव होता है, तो विभव का फार्मूला हो गया माइनस जी एम बटे आर. यही दोस्तों बिंदु पी पर गुरुत्वीय विभव का व्यंजक आ गया। क्लियर दोस्तों, यहां पर आपसे समाकलन आसानी से बनना चाहिए। एक ही फार्मूला है यार समाकलन का, एक्स के पावर एन बराबर दोस्तों एक्स के पावर एन प्लस वन बटे एन प्लस वन। यहाँ पर एन की वैल्यू माइनस टू थी तो माइनस टू प्लस वन। अब इसी तरह सेम दोस्तों दो व्यंजक आपको ट्वेल्थ क्लास में मिलेंगे, तो यदि ये व्यंजक आपसे बन रहा है तो डेफिनेट रूप से वो व्यंजक फिर बन जाएंगे बहुत आसान तरीके से। इसलिए मैं कहता हूं इलेवेंथ क्लास बेस है, अच्छे से पढ़ो, नंबर भले ही कमाएं, लेकिन दोस्तों कंसेप्ट आप क्लियर करते चलें ताकि आप लोग आगे चलकर है ना आसानी से समझ सकें। तो फिर चलते हैं दोस्तों, कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना और दोस्तों के साथ शेयर करना, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर प्रेस कर लेना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलते हैं दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।